करिश्मा जी थाने के बाहर से उनकी ही बाइक चोरी हुई है क्या इसे आपका एक फेलियर कहें? बोलिए करिश्मा जी कुछ बोलती क्यो नहीं आप हाँ हाँ हमारा भाइक हमारे आखों के सामने से अब तुम कान खोल कि हमारा बात सुनो जो अवे इस घंटा के अंदर अगर अगर हमारा बाइक हमारे आखों के सामने नहीं आएगा ना तो मैया कसम पचिसवे घंटे में दिन और तुम्हारा हुलिया दोनों बिगड जाएगा और कोई सवान धन्यवाद अगर अगर एसा करने के चक्कर में उनके और और बड़ी मुसीबत या बड़ी परिशानी आ गई तो कमाल है क्या हुआ कुछपटा चला उस चोर के बारे में कौन था नहीं पुष्पाजी हम ढूंड रहें लेकिन अभी तक कोई क्लू नहीं मिला इमामला थोड़ा अलग है असले इस इन्वेस्टिकेशन महीं कमाई एक तो महारी टीम में सब टोपा भरे पड़े है किसी को इजद कानी पड़ा है किसी को काम कानी पड़ा है सब को एक चीज बहुत अच्छे से आती कुछ पाजीब कैती अरे देखो देखो पुलीस भाईया अरे पुलीस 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 अरे अरे अपना मोटर साइकल का रक्षा नहीं कर पाई हमारा रक्षा क्या खांकरेगी वो ही करकी ते अर्या ती जहन उ tiahe जहिं मैडम सर जहन क्या हो एं वह वो हमें से बात करनी है हां करी अ kाही है हमें ए फ़ाइर क्यों लिखते पुलिखानी थो हमाराइय्ह कैशारीओ ओ तो पुष्पा जी आप जो करने की कोशिश कर रही हैं अच्छे से समझते हैं यह केस करिश्मा सिंग्का है और हम इसमें दखल अंदाजी नहीं करें मैडम सर मैडम सर आप समझ नहीं रही है करिश्मा जी ने अभी अभी नहीं जिम्मेदारी संभाली है वो आपके बिना यह केस नहीं सुझा पाएंगी मैडम सर आप आप नहीं जानती मगर हम कहीं भी जाते हैं ना लोग आजकल हसने लगे है पुलिस कितनी निकभी है ऐसा ताने मार रहे है हमारा पूरा पूलिस फोर्स बदनाम हो रहा है मैडम सर पूश हमार साथ तो फीर भी आप है हम यह सब सहलेंगे मगर करीशमा जी तो बिल्कुल अकेली है ना पूश पा जी करेशमा से खुद अकेली सौ के बराबर हैं वो वो समहाल लेंगी अपने अपको उन पर भरोसा रखिए madam sir हमें करिश माजी पर भरोसा है मगर उनकी जो टीम है उन पर भ़रोसा नहीं है madam sir हमें आज तक यही अदत है कि हम सब एक पूरी टीम की तरह काम करते आएं अगर हमें कभी आपकी जरुवत पड़ी तो आप थी हमारे लिए और कभी आपको जरुवत पड़ी तो हम थे आपके लिए मगर अभी जब करिश्माजी बिल्कुल अके लिए तो क्या आप उनके लिए खड़ी नहीं रहेंगी मैडम सर, आपके जजबात में तो यही कहते हैं, जब अपनों को ज़रुवत हो, तो अपने ही मदद के लिए आगे आएं, हम बहुत उम्मीद लेकर आपके पास आए हैं, मैडम सर, यह ए इफायर लिखने के लिए हाँ के देजी, तुछ पजी आपको नहीं लगता है कि आपक मैडम के दिमाद में बजरंगबली रक्षा करना बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अब मचेगा भौकाल मैडम, आप हमारा स्केज काहे बनवा रही है तुम को इतना पसीना काहे आ रहा है? गर्मी है मैडम, गर्मी में तो पसीना आती है अमा तुम्हारा सर के बिलकुल उपर पंखा चल रहा है और तुम कह रहे हो गर्मी है चल तो हमारे अंदर भी बहुत कुछ रहा है मैडम बहुत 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 बढ़ी है भाईसाब ये आपके लीजे आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप जा सकते है दिखे हमे हमारा बाइक चोर मिल गया मैडम मैडम हम को पीटिये गा नहीं मैडम हमा का टोपा इंसान है भे हम काई पीटेंगे तुमको नहीं वह आहना गबराहत नहीं कुछ भी पोले जा रहे हैं मैडम आप हमारा इसकेश बनवाई किस लिए है गबराये मत हम है आपके साथ एक सवाल था मैडम मतलब आपका प्लान कुछ समझ नहीं आया आप अदाम खाईए फिर आपका दिमाग चलेगा यह स्केश हमने हसीना मैडम को भठकाने के लिए बनाया है क्योंकि हमें पता लगा है कि पुष्पा जी ने एफ यार लखवा दी हमारे बाइक के लिए और हम नहीं चाहते हम बिल्कुल नहीं चाहते कि हमारे ही बाइक का केस हसीना मैडम हमसे पहले सॉल्ट कर लें, समझे ऑच्छा अभी भी समझ नहीं आया चाहते हुझ लेकिन आप कर रहे हैं तो अच्छा ही होगा कुछ अमा हम यह केश हसीना मैडम से पहल्य सुल्टाना चाहते हैं अब जैसी वो इस गट्टे से बाहर आएगी, तब तक हम छोर को पकड़ लेगे. क्या प्लान बनाया मेडम, आपने मतलब मज़ा आगया? सीना माडम, अब आप जो कर सकती है ना, कल लो. मुष्पधी, आपकी जिद की वज़े हमने एफायर तो लिख लेकिन करिश्मा सिंग को हमारा इस सब में इन्वाल्व होना बिल्कुल पसंद नहीं आएगा. माडम सर, बात उनकी पसंद की नहीं है. बात उनकी भलाई की है. और आप जो कुछ भी करने जा रहे है ना, उस ही में उनकी भलाई है. ठीक है, हम मानते हैं कि आप जो कह रहे हैं वो बिल्कुल सही है. लेकिन करिश्मा सिंग इस इन्वेस्टिकेशन में हमको अपरेट ही नहीं करेंगी. हाँ मेडम, लेकिन ही इस स्केच हसीना जी को कैसे बटकाएगा. जब हसीना मेडम हमसे पूछताच करने ही आएगी, तो हम हसीना मेडम को कहेंगे हसीना मेडम. हमको लगता है कि यह जो स्केच है न, यही बंदा हमारा पाइप चुराया है. और जितना हम हसीना मैडम को जानते, वो दिन रात एक कर देगी, पर चोर को पकड़ेंगी कैसे? वे चोर तो हमारे चंपक जी है ना, वो तो उनको कभी मिलेंगे नहीं, तो भटका दिया ना हमने हसीना मैडम को. वे चुलोड़ पोर्ट हो यह पिदाईशी है, सत्मा लगा तुमको. मैडम, हम तो इसलिए हस रहें कि आपका प्लान एक्दम थातू है. इसमें तो हसीना मैडम एक्दम थास जाएगी, कन्फर्म. मैडम से बहुत ही सावधानी से और जल्द से जल्द हमें एकेस सूजाना होगा. क्योंकि अगर करिश्मा जी को हमारे प्लान के बारे में पत्ता चल गया है, तो सब गड़बढ हो जाहिए. वो तो हम जानते हैं. ठीक है, पुष्पा जी. अब ओखली में सर दे ही दिया है, तो मुसल से जार्डलन है, देखते हैं क्या होते हैं. जी. आरा, आरा, आरा… पुष्पेजी, हमें थाना ही जाना है, कहीं और नहीं है. जब काम का बात होते हैं तब इनके फोन नहीं लगते हैं. आ याली ला parity? जयान माम सर? जयान तो करुष्मा सिंङ यह है आपका थाने जयि installer उटने सवागता आपका हमारे थाने में श्चुक्रिया आये बति कर्योटी के लिए याली अब भी ले आते हैं? बताइए माडम सेर, कैसे आना हूँ आपका? वेज ये, करिश्मा सिंग, आप थाना इन चार्ज है. जी. तो बात ऐसी है कि आपकी जो बाइक चोरी हुई है, उसकी F.I.R. पुष्पा जी ने हमारे थाने में लिखवाई है. उसी की जांच पड़ताल करने, इंवेस्टिगेशन करने हमें आये. जी, माडम सेर, बताइए हम आपका काम अदद कर सकते हैं. अब बाइक चोरी होने का F.I.R. हुआ है तो फिर अब उस पे जांच तो करनी बनती है. माडम सेर, हमें तो लगता है इनके बदलेवी बर्ताव की भी जांच होने चाहिए. अब ठेक या रही है. आम, तो करुष्मा सिंग, आपको किसी परशक है? जी, माडम सेर, चंपक. ये, माडम सेर. ये, माडम सेर, पूछता अच की वो सब को भी इसी पेशक है. ये, भगवान, इसके तो माथे पर भी मूछे है. आपके पास कोई और इंफरमिशन है सादमी के बारे में? नहीं, माडम सेर, अभी तक तो इसका कॉंडली नहीं निकला, लेकिन जिस दिन निकलेगा न उस दिन महादशा बनके बैट जाएंगे इसका कॉंडली में. माफ कीजेगा, माडम सेर, हम भूल गए कि ये केस आपके थाना में आया, तो ये जचबाद से निपटेगा. हम दूर है, हम दूर है इस केस से. चाय और समुसा आगया है. बट पड़ी है. मेडम, आपकी चाय, आपके चार समुसा. चीक, बेर. परुष्मा सेर, आपने अपने आसपास के एरिया की CCTV फुटेज मंगा लिए? जी-जी, माडम सेर. आपके, हमें उसकी कॉपी चाहिए होगी. आपके, मेडम, मैं जाता हूँ. लेकर आता हूँ की. धन्यवाद. यह आसपास के एरिया का फुटेज होगा, माडम सेर, क्योंकि जो हमारे थाने के बार, कामरा लगा हुआ है, वो खराब हो चुपा है. तो यहां का फुटेज नहीं है. जिनने देना है, उन्हें दे दीजे. जी. शुक्रिया. वोड्यान में. सुपरफाश छपरा. भास कामरा लाद है. वोड्यान, वो हमारे झाल classic त्क्रिजे. करीया है. । लिफिल यहां थीक तो ना? हम ठीक है, आप ठीक है? तो दूर रहे हैं, यहां बेच जाएगे. दे दो. यह बोकम्प. यह अचानक से बोकम्प कहा से आ गया? जिंदेगी में कुछ चीज है ना मैडम सर अचानक हो जाती है, जैसे हमारे केस में अचानक से आपकी एंट्री. तो यहां पे सब थर्फराने लगता है. आइए माडम सर, हम आपको वह लोकेशन दिखाते हैं जहांसे हमारा बाइक चोरी हुआ है. करश्मसिंग, आप ठीक तो है ना? आप इतनी असानी से हमारी मदद कर रही हैं तो… हम… गजब है माडम सर आप भी. आपका कहा करे आपको तो दिकत, आपका कहाना करे तो दिकत तो आपका कहाना करे तो दिकत तो आपका कहाना करे तो आपका कहाना करे तो दिकत तो आपका कहाना करे तो आपका कहाना करे तो आपका कहाना करे तो आपका करे तो आपका कहाना करे तो आपका कहाना करे तो आपक बगल में छोरा और शहर में धिंडोरा, चोर सामने हैं फिर भी देखने रा उन्तित बहुत शोक है ना Karishmaa, मेडम, आपको अपना भॉकाल दिखाने का, अब हम आपको अपना भॉकाल दिखाएंगे, कल नहीं आज, का यहाँ के हम जो देख रहे हैं, वो आफ आप नहीं देख पाएंगे, बहुत शोक है ना आपको सजा देने का, इं महिला शक्ती का जण्डा अपने ठाने में गार्ती तो ठीक था, हमारे ठाने में नहीं है, काई के यहां के हम सब सिखंदर है, अब आप अपना बैक पैक कर लीजिये और गोरिया पर इस तर बांध लीजिये, काई की अभू होगा जो आप सपने में भी नहीं सोची होंगी। अब भूडेगी खबर, पुलिस वाली की पाइक गायब हुई, वो भी ठाने के बाहर से, हमको तो अभी सही बेचारा के फोटो पर्मा इसे पूल माला दिख रहा है, संतु जी, बेचारा को मालूम नहीं है, संतु जिसका बाइक चुडाया है, रिपोर्ट बाद में लिखती है, डंड पहले दे देती है, बेशक हातों से चला जाईए, लेकिन उसके बाद अपने पहरो से कहीं कभी नहीं जा पाईगा, हाँ हाँ, हम बात करेंगे, बहुरानी से, करेंगे चीते है hmm, कुछ तो हूआ है, थे पुष्पी को दे, पुष्पी इतनी ही साइड है चल पुष्पः! पुष्पाजी, कर दो पुष्पा जी क्या हूआ अख्यों इतनी सायड है करिश्मा जी की वज़े से हमें हमें परिशान करने का एक मौका नहीं छोड़ती हो अब देखो ना जब से बाइक चोरी का आफ़ार हमने हमारे थाने में निखाए ना परिशान करके रग दिया ठीक तरह से बात भी न पुरे महल लेको भंडारा करा है पुष्पाजी बषे लंज काह खाय थे आप अज लंजबे काखा है कठल की सबजी देखा मेरी फेवरेट सबजी तो और अपने मुझे बुलाया थे पुष्पाजी एक मिनट जैनाडम चीते पुष्पाजी का है पुष्पाजी तो यही मेडम, सब ठीक तो है, का हुआ? अमाप फिर से हमारे टिफन का अदला बदली हो क्या है उनका कठल हमारे पास आ गया है और उनकी शुद्ध शाखारी टिफन में हमारे चिकन चला गया है कई वो चिकन को कठल समझ के खान ले मेडम, मेडम, हम भाग करते हैं अपर अपर जी आप नान भेज नहीं खाती है ना? नहीं, हम नान भेज खाना तो दूर देख भी नहीं सकते है और कभी गलती से देख भी लिया ना तो फिर हमें लगेगा वो बरेवे जानवर की आत्मा हमारे सामने खड़ी है ने ने ने, शत्प्रतिशत्फ शुध्षा कहारी थी पुस्पाजी, आप शत्प्रतिशत्फ शुध्शा कहारी थी अब नहीं रही मतलब? मतलब भी कि आपका और करिश्वा माडम का टेफिन बॉक्स न फिर से एक्स्चेंज हो गया है आपका कट अधाल उखाई है और अभी आप जो निप्टाई है ना उमुर्गी था करिश्वा माडम तुम पर अब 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 यही जह है जहiza चीशास्व के बारे में कुछ पता चला को इन्फर्मिशन मैडम से अभी का तो को इन्फर्मिशन नहीं मिला है अच्छा और वो जो CCTV परेज़ ता उसके बारे में कुछ पता चला संतोश नाहीं माडम सब न Nahin करिश्मा सिंग हमेशा केस को खुद लीड करना चाहती है उन्हें नहीं पसंद की कोई और इंटरफेर करे लेकिन इस बार एक सस्पेक्ट का स्केच ऐसे हमें हाथ में धमा दिया खासकर कि तब जब उनके थानी की इज़त दाव पर लगी है कहीं ऐसा तो नहीं कि करिश्मा सिंग जान बूज कर हमें गलत लीड की तरफ धकेल रही है ताकि हम उलच जाएं आपको क्या लगता है पुष्पाजी? क्या हुआ आप क्यों सुबा सुबा मुर्गी की आवाज निकाल रही है क्योंकि पुष्पाजी ने मस्क स दबा के चिकन खाया है नहीं वह गलती से पुष्पाजी ने गलती से चिकन खा लिया तो वह साइकलोजिकली वह मुर्गे की आवाज निकल रही है हाम मैडम सर हमको तो डर भी लगा रहा है जिस रफतार से मुर्गी बन रहे है ना साम तक अंडा ना दे दे हो गया आप सब का? अब हमारी बात ध्यान से जुनी करिश्मा सिंग सच बोल रही है या जूट यह पता लगाने के लिए हमें उने आजमाना होगा लेकिन कैसे माडम सर? करिश्मा सिंग तक यह मैसेज पहुचाना होगा कि यह जो सस्पेक्ट उन्होंने हमें दिया है वो लीड हमें कहीं नहीं पहुचा रही इसलिए अब हम इस इन्वेस्टिगेशन को नए तरीके से फिर से शुरू कर रहे हैं तो यह आदमी किसी न किसी बहाने से, किसी न किसी तरीके से हमसे जरूर क्राएगा और आईसा करने से हो जा जाएगा, दूद का दूद और पानी का पानी शंतोर्प सर्मा करश्मा से कहिए कि हमें उन से बात करनी है यहस fulfillment वाई साब, हाल फिलाल में किसी ने बाइक का डूबली के चावी बनवाया आपसे? बाइक का चावी बनाने वाला एक हपते पहले गाहूँ गया मैं हाँ, अगर आपको घर के चावी बनानी आए तो हम डिसकाउंट दे दे देंगे मैं पश्काउंज गया है तो हम घाए एक यह ले रहे हैं? ठिके मैं एक दो दिन में लोटाते हैं ठीके मैं अमा, यह तो Mr. India हो गया हैं? नहीं क्या समीन खा गई उसको या फिर असमान निगल गया है आपने भी तो सुबह ते कुछ नहीं निगल ए ना मिढू ह। ए एक काम करते ह कुछ पता नहीं चल पा रहा है, इसलिए इस केस को नए सीरे से शुरू करने के लिए, मैडम सर आपसे मिलना जाती है क्या? नहीं, हमारा मतलब हाँ, आते हैं, शाम तक आते हैं, ठीक है? लगता है मैडम सर को अमारी किसी बात पर विश्वास नहीं हुआ है इससे पहले कि उनको सच का पता चले तुमको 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 वो सकेच वले गेटप मेन उनके पास जाना है समझ के और उनमें से किसी से तकराना होगा हुम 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 क्या मैडम ऐसे कैसे टक्रा जाएंगे कहीं अंदर डाल के उत्त दिया तो तुमारे बॉडी में आयोडीन का कमी है कि तुमारे भेजे में बात महीं गुषता है जितना कहरे हैं उतना सुनो वर्णा ऐसा कुछ सुना देंगे कि कान के पड़े फट जाएंगे उनसे जाकर टक्राना है और इचावी का गुच्छा मां गिराना है पकड़ो मैडम ये तो सब नहीं चाविया है इसमें एक भी चावी बनी हुई नहीं है बाइक की अमा वो थोड़ी नहीं गुषके देखेंगे नहीं चाविया पुरानी चाविया तुमको बस इतना दिखाना है कि तुमारे पास चावियो का गुच्छा है जो चोरो के पास होता है समझ गये? जी मैडम मरने के लिए कहां जाना है? हमारा मतलब है कि टकराने के लिए कहां जाना है आज शनिवार है ठीक दो गंटे बाद पुषपजी अमीनाबाद पाक में जो पीपल का पेड़ा है उसके नीच हनुमान जी का मूर्ती रखा है वा के दर्शन के लिए जाती है तुमको वहीं पहुचना है समझ गए जी मैड तो इनसे सवाल ये है कि क्या ये पुलिस लखनाओ की जनता को जुर्म होने से बचा पाएगी या नहीं ये पुलिस इस बार नाकामी का ठीक रा किस किस तर पर फोड़ेगी करिश्मा जी क्या आप ओलेंगी इसके बारे में बहुत हो गया इनका कैमरा जब करना इसक्यूज में सवाल ता कि तुमारे मूँ से जवाब निकाल देंगे और ऐसी ऐसी धाराएं लगाएंगे ना कि जब मूँ खोलोगे एकी बात बोलोगे दरोगा जी तेखे तो बात मगर तुम साला पने का आप ने ठीक नहीं किया इसका खामियाज आपको भुगतना होगा झाल झाल पियाज आपको भुगतना होगा तुमारे मूँ से जवाब ने जापको भुगतना होगा